रिस्पेक्टेड प्राइम मिनिस्टर सर मैं डॉक्टर अनिल सोनारा एमदाबाद कुजरात से बोल रहा हूं सर मेरा एक सवाल है कि रिसेंटली केरला में हमने आपको सुना था कि डिफरेंट डिफरेंट प्लेसेज पे जो बुके एज गिप्ट हम देते हैं उसकी जगा काइ लेकिन अभी इन रिसेंट डेज हमें यह ज्यादा देखने को नहीं मिल रहा है सो कैन वी डू सम्थिंग हम क्या इस चीज के बारे में कुछ कर नहीं सकते जिससे देश व्यापी तौर पे इस चीज का इंप्लेमेंटेशन हो सके सर पिछले दिनों मुझे एक बहुत ही मेरे प्रिय कारकम में जाने का उसर मिला केरल में अच्छा कारकम चलता है कुछ वर्सों से प्रियन पनीकर फांडेशन के द्वारा चलता है और लोगों को किताबे पढ़ने की आदत बने लोग किताब पढ़ने की और जागरुख हो इसलिए रिडिंग डे रिडिंग मांत का मिला और वहां मुझे ये भी बताया गया कि हम बूके नहीं बूक देते हैं मुझे अच्छा लगा और मुझे भी जो चीज मेरे ध्यान से हट गई थी उसका पुना स्मरन हो गया क्योंकि जब मैं गुजरात में था तो मैंने सरकार में एक परंपरा बनाई थी कि हम बूक का हेंड करचीप ताकि खादी को भी बढ़ावा मिले जब तक मैं गुजरात में था हम सब के आदत बन गई थी लेकिन यहां आने के बाद मेरी वादत छुट गई थी तिक केरल गया तो फिर से एक बार वह जागरुख हो गई और मैंने तो अभी सरकार में फिर से नीचे सभाव बना सकते हैं और बूके का आउस बहुत कम होते हैं एक बार हाथ में लिया फिर छोड़ देते हैं लेकिन अगर बूक देते हैं तो एक प्रकार से घर का हिस्सा बन जाता है परिवार का हिस्सा बन जाता है खादी का रुमाल देकर के भी स्वागत करते हैं तो कितने गरीब लोगों को बदद मिलती है खर्चा भी कम हो जाता है और साही रुप से उसका उपयोग भी होता है और जब मैं यह बात कह रहा हूं तो ऐसी चीजों का कितना एतिहासिक मुल्य होता है मैं गत्वर जब यूके गया था तो लंडन में ब्रिटन की पीन पीन एलिजाबेट ने मुझे भोजन पर निमंत्रित किया था एक मात्रू सहज बातावरन था बड़े प्यार से उन्होंने भोजन भी कराया लेकिन बाद में उन्होंने मुझे एक बड़े ही आदर के साथ भावात्मक स्वर में एक छोटा सा खादी का और धागे से बुना हुआ एक हैंकर्चिप दिखाया और उनकी आँखों में चमक थे उन्होंने का जब मेरी शादी हुई थी तो ये हैंकर्चिप मात्मा गांधी ने मुझे भेंट में भेजा था शादी की शुबकामिना के रूप में कितने साल हो गए लेकिन क्वीन एलिजाबेट ने मात्मा गांधी के द्वारा दिया हुआ है हैंकर्चिप समाल के रखा हुआ है और मैं गया तो उन्होंने इस बात का बड़ा आनन था वो मुझे दिखा रही थी और जब मैं देख रहा तो उनका अग्रह राग नहीं मैं उ छोटी सिभ हैं उनके जीवन का हिस्सा बन गया उनके इतिहास का हिस्सा बन गया मुझे विश्वास है कि यह आदत है रातो रात नहीं बदलती है और जब कभी ऐसी बात करते हैं तो आलोचना भी इसकार करना होता है लेकिन उसके भावजित भी ऐसी बाते करते रहने चाहि है अब मैं यह तो नहीं कह सकता हूं कि मैं कहीं जाओंगा और कोई भूखे लेकर आ जागा दूसको मरा कर दोंगा अबसा तो नहीं कर पाऊंगा फिर भी आलोचना भी होगी लेकिन बात करते रहेंगे तो देरे-देरे सुधार भी होगा